जबलपु जिला विधिक सेवा प्राधी करण द्वारा 12 मार्च को जिला इवं तहसील नियालेओं में नेशनल लोक अदालत का आयुचन किया जा रहा है आयजित पत्रकार वारता में जिलाविधिक सिवा प्राधी करण के सदस्यों ने बताया कि इस दोरान नेशनल लोक अदालत ने प्रकरणों के निराकरण के लिए 72 खंड पीठों का गठन किया गया है जिसमें मौटद रुघटना का दावा, चेक बाउंस, विद्दुत, अधिनियम, जलकर, पारिवारिक विबाद जैसे प्रकरण रेफर किये जा चुके हैं लोक अदालत के माध्यम से आपसी सहमती के साथ निराकरण किया जाएगा 12 मार्च को आयोजीत होने वाली लोक अदालत के शंबन्ध में रखी गई है जैसा पहले भी लोक अदालत का आयोजन होदा रहा, वर्स 2022 की ये प्रथम लोक अदालत राश्टी बिदिक शिवा प्राधिकरण के निर्देशान उसार, राजी बिदिक शिवा प्राधिकरण और जिला बिदिक शिवा प्राधिकरण के मार्च दर्शन में रखी गई है जिसमें अब तक हमने नियालय में लंबित लगबग 8000 केशों को रिफर किया है उसी तरह प्रिल रिटिकेशन के लगबग 20,000 से अधिक मामले हमने रिफर किया है